दोस्तों, अगर आपका भी Driving Licence बना हुआ है लेकिन आपका डीएल खो चुका है या फिर टूट गया है या ख़राब हो चुका है, तो इस कंडीशन में आप लोग ऑनलाइन ही duplicate dl के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही अगर आपका पुराना वाला जो टूटा हुआ Driving Licence है उसे Replacement भी कर सकते हैं। उसके बदले में आप लोगों को एक new PVC driving licence by post आपके एड्रेस पर सेंड कर दिया जाता है। सो इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही आसान और सिंपल प्रोसेस बताऊंगा कि आप किस तरह से घर बैठे ही ऑनलाइन duplicate dl के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप के किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है परिवहन सेवा। इतना टाइप करने के बाद में आप लोग जैसे ही सर्च करेंगे तो आपके सामने जो भी पहले नंबर पर वेबसाइट दिखाई देगी, आपको यहीं पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आप लोग परिवहन सेवा की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। इसके बाद में यहाँ पर आपको कुछ नीचे की साइड में आना है, काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लाइसेंस रिलेटेड सर्विसेज और इसी के जस्ट नीचे ही आपको एक और ऑप्शन मिलेगा ड्राइवर्स लर्नर लाइसेंस। इसके बाद में आपको यहाँ पर मोर वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अप्लाई फॉर duplicate dl. और दोस्तों, इससे पहले आपके सामने स्टेट सिलेक्ट करने का भी पेज आ सकता है, तो वहां पर आप लोगों को अपनी स्टेट को सिलेक्ट करना है और इसके बाद प्रोसीड करेंगे तो आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको अप्लाई फॉर duplicate dl वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में कुछ नीचे की साइड में आएंगे और यहाँ पर आप लोगों को कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। इसके बाद में यहाँ पर आपका जो भी Driving Licence नंबर है उसे यहाँ पर एंटर करेंगे। आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ आपके Driving Licence पर है उस डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर फिल करेंगे। इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में आपको टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करना है और गेट डीएल डिटेल्स वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके Driving Licence की कंप्लीट डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी, जैसे कि आपका नाम, पिताजी का नाम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस और आपका फोटो, सिग्नेचर, सभी कुछ डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। इसके बाद में आपको कुछ नीचे की साइड में आ जाना है और यहाँ पर आप लोगों को सिलेक्ट करना है कि ये डिटेल आपकी है या फिर नहीं, तो यहाँ पर आप लोगों को यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में स्टेट आपका पहले से ही सिलेक्ट रहेगा, यहाँ से आपको अपने आरटीओ ऑफिस को सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको ओके वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। कुछ नीचे की साइड में आपको आ जाना है। अब इसके बाद में यहाँ पर आपको अपने मोबाइल नंबर को एंटर कर देना है। ईमेल आईडी अगर है तो ईमेल आईडी भी यहाँ पर एंटर करेंगे। यहाँ पर जो नेम दिखाया जा रहा है, अगर ये फादर का नाम है तो यहाँ पर आपको फादर ही सिलेक्ट रहने देना है। ब्लड ग्रुप आपको यहाँ पर से सिलेक्ट कर लेना है।
और इसके बाद में आपको यहाँ पर अपनी क्वालिफिकेशन को सिलेक्ट करना चाहें तो सिलेक्ट कर सकते हैं, अपने जेंडर को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में आपको कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। यहाँ पर आपका जो एड्रेस है वह ऑटोमेटिक ही यहाँ पर आ जाएगा, लेकिन इसमें आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर अपनी तहसील का नाम सिलेक्ट करना है। आप गांव में रहते हैं या फिर कस्बा में तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। और इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने विलेज या फिर टाउन का नाम भी सिलेक्ट कर लेना है। आपकी एरिया का जो भी पिन कोड है वह ऑटोमेटिक ही यहाँ पर फिल रहेगा। और इसके बाद में कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है जो आपके डीएल पर एड्रेस है सेम वही आपका परमानेंट एड्रेस भी है, तो आपको इस वाले बॉक्स पर एक बार टिक लगा देना है, तो सेम एड्रेस ही यहाँ पर आ जाएगा। और इसके बाद में आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपका जो एड्रेस है वो यहाँ पर आ जाएगा और इसी एड्रेस पर आपका जो Driving Licence है वह डिलीवर किया जाएगा। तो आप एक बार अच्छे से चेक कर लें और इसके बाद में आपको ओके वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर है उसके लास्ट के फोर डिजिट देखने को मिल जाएंगे। एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा, इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल कर देना है। और इसके बाद में आपको जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है और ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल कर देना है। कैप्चा कोड को यहाँ पर सेम टू सेम फिल करना है और इसके बाद में आपको सबमिट ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आप लोगों के सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो अगर आप लोगों का जो भी Driving Licence है उसे आप लोग रिप्लेस करना चाहते हैं, आपका टूट गया है या फिर ख़राब हो चुका है, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा replacement ऑफ डीएल। इसी तरह से यहाँ पर आपके सामने और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो आपका जो भी रीजन है उस रीजन को आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि हमें अपने Driving Licence को रिप्लेस करना है, इसलिए हमने replacement ऑफ डीएल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद में आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। आपका नेम, Driving Licence और आरटीओ ऑफिस। कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म वन। इस वाले ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपसे कुछ क्वेश्चंस किए जाएंगे यस या नो में। तो यहाँ पर आप लोगों को कुछ इस तरह से यस या नो में आंसर को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप लोगों को टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर ओके वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। आपका सेल्फ डिक्लेरेशन कंप्लीट हो चुका है। ओके वाले ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद में कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आप लोगों को सभी टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट कर लेना है। और आपसे पूछा जा रहा है क्या आप अपने बॉडी के किसी भी ऑर्गन को डोनेट करना चाहते हैं। अगर बाई चांस कोई भी एक्सीडेंट हो जाता है तो अगर डोनेट करना चाहते हैं तो ही आपको यस करना है, नहीं तो आपको नो वाले ऑप्शन को ही सिलेक्ट रहने देना है। और इसके बाद में एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा कोड को आपको सेम टू सेम यहाँ पर फिल करना है और यहाँ पर आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर ओके वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
जैसे ही ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर लिखे आ जाएगा congratulation your application has been submitted successfully. अब आपको यहाँ पर दोबारा से ओके वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से एप्लीकेंट की डिटेल देखने को मिल जाएगी और यहाँ पर आप लोगों को एप्लीकेंट का एड्रेस देखने को मिल जाएगा और साथ ही आपको आरटीओ ऑफिस का भी एड्रेस देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद में आपको कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। यहाँ पर आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपका जो भी एप्लीकेशन नंबर है वह ऑटोमेटिक ही यहाँ पर आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ भी आ जाएगी। इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करेंगे और सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपकी कंप्लीट डिटेल आपके सामने कुछ इस तरह से यहाँ पर आ जाएगी। अब आपको यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। यहाँ पर आपका एक स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब आपको सेकंड स्टेप में डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है, जिसके लिए आपको यहाँ पर प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपकी जो भी डिटेल है वह आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगी। यहाँ पर आपको ओके वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को डॉक्यूमेंट में सिलेक्ट कर लेना है Driving Licence, इसके बाद में प्रूफ्स में सिलेक्ट कर लेना है Driving Licence और यहाँ पर आपका जो भी Driving Licence है उसकी फ़ोटो को आपको अपलोड करना है, जिसके लिए आपको चूज फाइल वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। आपके Driving Licence के जहाँ कहीं पर भी फोटो आपने खींच करके रखी है उसे सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद में आपको अपलोड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा जो डॉक्यूमेंट है वह यहाँ पर सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। इसके बाद में आपको यहाँ पर कंफर्म वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आप लोग देख सकते हो स्टेटस में सेव्ड लिख के आ चुका है। और अब आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में दोबारा से आपके सामने एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी। इस कैप्चा कोड को फिल करके सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद में दोबारा से आपके सामने आपका फोटो और कंप्लीट डिटेल देखने को मिल जाएगी। कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारे दो स्टेप कंप्लीट हो चुके हैं, इसमें कि हमारा यहाँ पर डॉक्यूमेंट भी अपलोड हो चुका है। अब तीसरे स्टेप में आप लोगों को यहाँ पर अपने फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करना है, जिसके लिए आपको यहाँ पर प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपकी सभी कुछ डिटेल आ जाएगी। कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। यहाँ पर आप लोगों को अपना एक पासपोर्ट साइज का फोटो अपलोड करना है और इसी के साथ में आपको अपने सिग्नेचर को भी अपलोड करना है। फोटो और सिग्नेचर को सिलेक्ट करने के बाद में अपलोड एंड व्यू फाइल्स वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपका जो फोटो है वह आ चुका है और नीचे के साइड में आपके जो सिग्नेचर हैं वो भी यहाँ पर आ चुके हैं। अब आपको यहाँ पर फिर से कुछ नीचे की साइड में आ जाना है और यहाँ पर आप लोगों को save photo and signature image files वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको ओके वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोगों को नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद में दोबारा से आपके सामने application number, date of birth आ जाएगी। इस कैप्चा कोड को यहाँ पर सेम टू सेम फिल करना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही सबमिट करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से डिटेल आ जाएगी। इसके बाद में कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आपका डीएल नंबर देखने को मिल जाएगा। तीन स्टेप हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब चौथे स्टेप में आप लोगों को ऑनलाइन ही फीस का पेमेंट करना है, जिसके लिए आपको यहाँ पर प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में कितनी फीस का आपको पेमेंट करना है वो डिटेल आपके सामने यहाँ पर आ जाएगी। जैसे कि अगर आप लोग उत्तर प्रदेश से हैं तो यूपी में आपको यहाँ पर टोटल 400 यानी कि चार सौ रुपये की फ़ीस का पेमेंट करना पड़ेगा। इसी तरह से अलग अलग स्टेट की ये जो फीस है वह अलग अलग हो सकती है। अब आपको यहाँ पर सिलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है कि आप किस टाइप से पेमेंट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन मिल जाएंगे, इनमें से आपको किसी भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल कर देना है और इसके बाद में यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर के लास्ट के फोर डिजिट आ जाएंगे। पे नाउ वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है और इसके बाद में पेमेंट डिटेल आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगी। यहाँ पर आपको टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, प्रोसीड फॉर पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में आप लोग रिडायरेक्ट हो जाएंगे पेमेंट पेज पर। अब यहाँ पर आपको पेमेंट करने के काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे कि SBI net banking, debit card, credit card और साथ ही काफ़ी सारे और भी ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। तो हम यहाँ पर डेबिट कार्ड के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं। अगर आपके पास में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का डेबिट कार्ड है तो इस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, लेकिन किसी दूसरे बैंक का डेबिट कार्ड है तो आपको इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेमेंट डिटेल आ जाएगी। कुछ नीचे की साइड में आपको आ जाना है, ये यहाँ पर आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपके डेबिट कार्ड पर जो भी नेम है उस नेम को टाइप करेंगे। यहाँ पर आपको अपने कार्ड नंबर को एंटर करना है, एक्सपायरी डेट को फिल करना है, सीवीवी नंबर जो कि आपके डेबिट कार्ड के बैक साइड में होता है उसे फिल करेंगे और सभी कुछ डिटेल को फिल करने के बाद में पे वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद में आपके बैंक अकाउंट से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ पर फिल करना है और इसके बाद में सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने पेमेंट डिटेल्स आ चुकी है, स्टेटस में पेमेंट सक्सेसफुल लिख के आ जाएगा। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप लोगों के सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा click here to for print receipt, तो इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है और इसके बाद में आपकी जो रिसिप्ट होगी वह डाउनलोड हो जाएगी। इसके बाद में अब आपको यहाँ पर ऑनलाइन ही अपॉइंटमेंट को बुक करना पड़ेगा। जिस भी दिन आप लोग आरटीओ ऑफिस जाना चाहते हैं तो अपॉइंटमेंट को बुक करने के लिए आपको यहाँ पर दोबारा से यहाँ पर ड्राइवर लर्नर लाइसेंस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन मिल जाएगा अपॉइंटमेंट्स का। आपको इस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर टाइप करना है, डेट ऑफ बर्थ आपको फिल करना है, इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्लॉट बुकिंग। इसके जस्ट नीचे ही आपको तीसरे नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा L L D L services slot booking. तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने एप्लीकेशन नंबर को फिल करना है, यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करना है, इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से डिटेल्स आ जाएगी, जिसमें कि यहाँ पर सर्विस भी देखने को मिल जाएगी कि कौन सी सर्विस के लिए आप लोग अपॉइंटमेंट बुक करना चाहते हैं। यहाँ पर आप लोगों को प्रोसीड टू बुक वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप लोगों को एक कैलेंडर देखने को मिल जाएगा, जिसमें कि यहाँ पर ग्रीन कलर की जो भी डेट दिखाई दे रही है तो इन डेट पर आप लोग अपॉइंटमेंट को बुक कर सकते हो। ये स्लॉट खाली हैं। अगर कहीं पर आप लोगों को रेड कलर की डेट दिखाई देती है तो वहाँ पर स्लॉट अवेलेबल नहीं है। और ब्लू कलर में हॉलीडेज़ हैं और यहाँ पर जो भी ग्रे कलर में है इसमें भी आप लोग स्लॉट को बुक नहीं कर सकते हैं। तो जिस भी दिन आप लोग अपॉइंटमेंट के लिए आरटीओ ऑफिस जाना चाहते हैं उस डेट को आप लोगों को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। और डेट को सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आपको टाइम भी सिलेक्ट कर लेना है कि आप 10 से 12 के बीच में जाना चाहते हैं या फिर 12 से 2 बजे के बीच में जाना चाहते हैं। यहाँ पर आप लोगों को टाइम स्लॉट बुक करने के लिए तीन ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको जो भी सही लगे उसे सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपकी फाइनल डेट देखने को मिल जाएगी। और इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को बुक स्लॉट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से आपकी डिटेल आ जाएगी। यहाँ पर आप लोगों के मोबाइल नंबर पर एक बार फिर से ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। इसके बाद में आपको कंफर्म टू स्लॉट बुक वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपका जो अपॉइंटमेंट है वह सक्सेसफुली बुक हो चुका है। यहाँ पर आप लोगों को डेट देखने को मिल जाएगी, इसके बाद में यहाँ पर टाइम देखने को मिल जाएगा, एक क्यूआर कोड भी देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ में यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, पहला ऑप्शन है प्रिंट का और दूसरा ऑप्शन है सेव एज पीडीएफ। तो अगर आपके पास में अभी प्रिंटर अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ पर सेव एज पीडीएफ वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसे अपने मोबाइल फ़ोन में या फिर पीसी में सेव कर सकते हैं। इसके बाद में आप चाहें तो कहीं पर भी इसका एक प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। और प्रिंट आउट निकलवाने के बाद में अब आपको यहाँ पर चार डॉक्यूमेंट को अपने साथ में आरटीओ ऑफिस में लेके जाना है। सबसे पहला डॉक्यूमेंट है आपको अपने आधार कार्ड की फोटोकॉपी करवा लेनी है। दूसरा डॉक्यूमेंट आपको अपने Driving Licence को साथ में लेके जाना है। उसके बाद में यहाँ पर तीसरा डॉक्यूमेंट आपको पेमेंट की स्लिप को साथ में लेके जाना है और चौथा आप लोगों को यहाँ पर अपॉइंटमेंट की स्लिप को लेकर जाना है। ये चारों ही डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी करवा लेनी है। और इसके बाद में यहाँ पर जो भी डेट और टाइम दिया हुआ है इसी डेट और टाइम पर आप लोगों को आरटीओ ऑफिस में विजिट करना है। वहां पर आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ अपने ये डॉक्यूमेंट्स को सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद में आपको चले आना है।
और इसके बाद में दोस्तों आप लोगों का जो भी Driving Licence है पीवीसी वाला, वह बाई पोस्ट आपके एड्रेस पर 10 से 15 दिनों के अंदर ही सेंड कर दिया जाएगा। सो इस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी से duplicate driving licence के लिए ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं।